नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर आपका व्यापार अच्छे से नहीं चल रहा है या फिर आपको किसी प्रकार की बीमारी है या फिर आप किसी कर्ज में डूबे हुए हैं या फिर आपका विवाह नहीं हो पा रहा है समय पर, तो यह सब खत्म हो सकता है इस होलिका दहन पर। सबसे पहला उपाय बताता हूँ, अगर आपके घर में सुख शांति नहीं है, अचानक से लड़ाई हो जाती है, तो उसके लिए आपको क्या करना है। यह उपाय घर का कोई भी सदस्य कर सकता है। आपको 11 सूखी लाल मिर्च के बीज लेने हैं। उसके बाद आपको एक छोटी सी मिट्टी की मटकी या फिर कोई से भी मिट्टी का बना हुआ सामान, उस पर आपको यह 11 बीज रख देना है और जहां होलिका दहन हो रहा है वहां जाकर आपको इसे समर्पित कर देना है, यानी अग्नि में डाल दीजिए। अब दूसरी बात विवाह व्यापार के लिए है, जो एक महा उपाय है। आपको एक छोटे से काले कपड़े में थोड़ी सी काली तिल बांधकर पॉकेट में रख लेना है जेंट्स को, और अगर लेडीज़ है तो किसी भी कपड़े में वह रख सकती है। फिर इसके बाद शाम को होलिका दहन पर उसकी परिक्रमा करते हैं, उस अग्नि पर उस काले कपड़े को डाल दीजिए। फिर आप देखेंगे जो आपका कार्य नहीं हो पा रहा है वह सारे कार्य होने लगेंगे, आपके घर में मांगलिक कार्य होने लगेंगे। यह बहुत ही चमत्कारी उपाय है, इसको जरूर करना चाहिए। अब और एक उपाय बता रहा हूँ। हमारे घर में या हमारे व्यापार में नेगेटिविटी आती है, वह दूर हो जाए। आप अपने घर पर या व्यापार स्थल पर नींबू मिर्ची टांग ले। ऐसे तो शनिवार को बहुत लोग टांग लेते हैं, पर आप यह घर में भी बना सकते हैं। यह आप घर में भी लगा सकते हैं। सुबह जब होलिका दहन का दिन है उस दिन सुबह, फिर उसके पश्चात जब आप शाम को होलिका दहन के लिए जाएंगे तो उसे उतार कर ले जाए और वह नींबू मिर्ची जलती हुई होलिका दहन की अग्नि में समर्पित कर दे। फिर आप देखेंगे कि सारी नेगेटिविटी, जितने भी नज़र दोष है या बद्दुआ है, जो भी हो, सब दूर हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना, जिससे कि आपको हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय श्री कृष्णा।